हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको आफ्टर वी कोलाइड़ ये आफ्टर मुवी का सेकंड पार्ट में आपको एक्स्प्रेंड करने वाला हूँ ओरिजिनल फर्स्ट पार्ट का एक्स्प्रेंशन मैंने पहले ही कर दिया था इसके link आपको description में मिल जाएगी आपको आपको इल्डेटी first पार्ट से मुवी के बारे में पता है तो डारेक्ली शुरू करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमें recap दिया जाता है recap हमें hardin दे रहा है वो कहता है कि जिस तरह से हर novel में एक love story होती है उसी तरह से Tessa और मेरी भी एक लोस्टूरी थी लड़की ने अपने आपको किसी और को प्रामिस किया था उसके बाद अपनी आइडेंटिटी ढूंडी वो किसी और के प्यार में पढ़ गए पर उसे धोका ही मिला थोड़ो से जगड़े के बाद वो फिर से एक साथ आ गए फर्स पार्ट के एंडिंग में हमने देखा था कि हार्डिन टेसा को एक लेटर लिखता है इसके बाद ये दोनों लेख के पास हमें दिखाये जाते है और हमें लगता है कि एक दोनों के साथ ये है पर हरडिन में कहता है कैसा कुछ भी हुआ नहीं था। ये एक रियल लाइफ है, तो इतनी जल्दी किसी को कोई भी माफ नहीं करता। अभी तक टेसा ने हरडिन को माफ नहीं किया है। अभी हमारे सेकृड मूवी की स्टोरी स्टार्ड होगी। की निरेंति यह एक अच्छह सर्फ हैं कोल करने की कोशिश करता हैं तेसा को हाड़ इन की वज़े से एक अच्छह से पब्लिशिंग हाउस में पेड़ इंटरंशिप बीली थोगनेंãy जौप को सिरेस्ली लेती हैं और आज उसका फर्स दिन है वह भी उस्से एग्नोर करती है पर वेसे उसे एग्नोर कर लही थी वह लिफ के पास पहुछती है तो लिफ्ट उसकी मिस हो जाती है लिफ्ट के अंदर ट्रेवर था ऊपर हमारा और एक मेन चैरेटर है एसा को लगता ये दोनों एकी फ्लोर पर रुखते हैं और ट्रेवर भी उसके ओफिस में काम करते हैं टेशा के बॉस की सिकरेटरी जिसका नामें Kimberly ये टेशा से ओफिस में मिलती है टेशा को कहा काम करना है ये सब दिखाती है इसमें बहुत सारी मेस पड़ी हुई है गेती है कि हमारे याज जो भी इंटर्स आते हैं कि ज़ाथ रूखते नहीं डेसा कहती है पर इस इंटर्नेशिप में लोग तो बहुत इंटरेस्टेड होते हैं किम्बर्ली गेती है वो तो है पर उन्हें जल्दी से fire भी कर दिया जाता है टेसा को बहुत ही टेंशन आ जाता है उसे कुछ मैनुस्क्रिप्ट दी गई है उसे जल्दी से पढ़ कर उसका रिविउ उसे देना है वो रात भर काम करती है और एकी रात में उसने तीन बुक्स पढ़ डाली है जो अपने डेस पर काम करते करते ही सो गई थी टेसा ने दीन बुक्स पढ़ रई है और उसका रिविउ भी एकी रात में लिग डाला है ये सब देख कर उसका बुक्स उससे इंब्रेस्ट हो जाता है अचनक से उड्ती है और रियलाईस करती है कि रात में हो यही सो गई थी वो embarrassed toker अपने बहुत से स्वारी कहती है उसे लगता है कि अब उसका job चला जाएगा बहुत कहती है कि जल्दी से चलो हमें conference में चलना है next scene में हम hardin देखते हैं एक tattoo artist के पास सुआता है एक बड़ा सा tattoo बनवाने वाला है तो artist कहती है कि इसे तुम्हें बहुत दर्थ होगा वोसे alcohol offer कर दिये hardin कहता है मुझे दर्थ अच्छा लगता है टेशा के जाने के बाद वो बहुत ही hurt हो रहा है conference के लिए boss Trevor के साथ टेशा को भी लेकर आया है सब लोग को separate rooms दिये जाते है boss Tessa और Trevor को समझाते है कि एक बड़े से investor अब यहां आने वाले है तुम दोनों को उन्हें हमारी company में invest करने के लिए convince करना है टेशा के बाद सही से कपड़े नहीं थे तो Kimberly और वो जाकर shopping करकर आते है इन दोनों में थोड़े सी bonding होई रही है तो Kimberly Tessa को बता दिये मैं और मेरे boss हम दोनों में सिर्फ boss और secretary यह एक relationship नहीं है उनकी wife की death हो जाने के बाद वो बहुत ही आके लिए थे उसके बाद भी एक साल तक हम में कुछ भी नहीं था और अचानक हम एक दूसरे के प्यार में पढ़ गया वो कहती है कि love बहुत ही unpredictable होता है टेसा भी इससे agree कर सकती है रात में investor से मिलने boss Kimberly, Tessa और Trevor यह सब night club जाने वाले है टेसा का address देखकर सब उसके बहुत तारीफ करते है लब में Trevor Tessa से पूछता है क्या तुम्हारे लिए मैं कोई drinks वगरा ला सकता हूँ टेसा कहती कि नहीं आजकल उसके पास बहुत ही कम पैसे है वो कुछ भी जादा अफोर्ड नहीं कर पाती वो कहती है घर से ओफिस आने तक उबर में बहुत सारे पैसे मेरे खर्च हो जाते है थोड़ी देर में investor इनके पास आकर बैठता है उसने एक pot में बहुत सारे अलकॉल लाई है वो इनसे एक ही चीज़ कहता है कि आज रात हम बहुत मज़े करेंगे और ये सब मिलकर बहुत पीते है अब टेसा बहुत ही ड्रंक हो चुकी है डांस फ्लोर पर आती है थोड़े सा डांस करती है तब उसे एक लड़के में हार्डिन दिखता है उसके पास जाती है और उसे किस कर लेती है थोड़ी देर में रिलाइस करती है कि वो हार्डिन नहीं था तो जल्दी से उसे दूर हो जाती है हार्डिन भी उसके फ्रेंज के साथ एक पार्टी में आया हुआ था इस पार्टी में उसकी एक्स गल्फिंड मॉली भी थी फर्स पार्ट से हमें पता है कि मॉली की वज़े से हार्डिन और टेसा का ब्रेक अप हुआ था मौली हार्डिन को बहुत पसंद करती है तो उसके पास आकर बेटती है हार्डिन उसे नीचे गिरा देता है जब वो जा रहा होता है तो मौली कहती है अभी तक उस घटिया लड़की से तुम मुवाण नहीं कर पाया हार्डिन उस पर जाता ध्यान नहीं देता बाहर आने पर उसे टेसा का कॉल आता है टेसा कॉल पर गहती है कि मैं कितनी ब्यूटिफुल हूँ तुम मुझे अब मिस कर रहे हो हार्डिन समाज आता है कि अब बहुत ही ड्रंक है उसे पूछ भी लेता है उसे टेसा की चिंता होती है तो कहता है यह तुम जहां कहीं भी हो, मैं जल्दी से वहां आ रहा हूँ इसके बाद Trevor फिर से होटेल में जाने वाला था वो Tessa से गुडबाई केने के लिए आया पर Tessa को भी होटेल में ही फिर से वापस जाना था यह दोनों फिर होटेल में आकर Tessa के रूम में हैंगाउट करते है Tessa Trevor से उसके फेवरेट बुक के बारे में भुशती है Trevor अकाउंटिंग में है तो उसे अकाउंटिंग की बुक अची लगती है बातो बातो में Tessa wine का ग्लास Trevor पर गिरा देती है wine के दाग को दोने में अगर लेट हो गया तो एक कभी भी नहीं जाएगा इसलिए Trevor को जल्दी से कपड़े निकानने के लिए कहती है Trevor सिर्फ अपनी underwear में था तब ही Hardin वहाँ पहुच जाता है Tessa दर्वयाजा खोलती है और Hardin Trevor को इसी तरह से देख लेता है उसे लगता है कि Trevor Tessa का advantage ले रहा था जो उस पर बहुती गुसा हो जाता है तो Trevor जल्दी से वहाँ से निकल लेता है Tessa Hardin पर गुसा हो जाती है और कहती है कि तुम यहाँ क्यों आए हो Hardin कहता है कि ओ तुमारा advantage ले रहा था क्या तुम उसके साथ intimate हो रही थी Tessa question का answer नहीं करती पर गहती है कि अगर हम हो रहे थे तो तुम्हें इससे क्या फरक पड़ता है वो उसके पास आजाती है और उसे tease करती है वो drunk है तो Hardin के साथ intimate होना चाती है Hardin पहले resist करने की कोशिश करता है और यह फिर intimate हो जाती है जब सुबा होती है तब Tessa realize करती है कि उसने क्या किया था बहुत इलेट हो चुकी है वो उसका boss का भी call उसे आ चुका है वो जल्दी से अपने सब कपड़े बहन दिया वो Hardin पर गुसा है Hardin बोलता है कि तुमने मुझे call किया था इन दोनों में fight हो जाती है गुसे गुसे मैं Tessa Hardin से कहती है कि मैंने किसी और को kiss किया था Hardin भी उसे नीचा दिखाने के लिए जूट कहे देता है वो कहता है कि मैं भी Molly के साथ intimate हुआ था नीचा आगकर Tessa Trevor से मिलती है Trevor को sorry कहती है Trevor कहता है कि वो situation यह इसी थी Hardin फिर अपने step brother Landon से advice लेने के लिए आता है वो यह था है कि मैंने बहुत सारी गलतिया की है पर मैं Tessa से बहुत प्यार करता हूँ Landon उस पर believe नहीं करता पर उसे वो convince कर देता है Hardin उसे पूछ रहा था कि उसे क्या करना चाहिए Landon फिर Tessa को text करता है उसे कहता है कि Hardin मेरे पास आया था वो बहुत इस्वारी है और वो अभी भी तुमसे प्यार करता है Tessa से फिर मिलने Trevor पहुचता है Tessa ने Trevor से कहा था कि Uber में उसके बहुत सारे पैसे चले जाते है तो Trevor ने उसके लिए एक sheet बनाई है इस sheet में उसने उसके expenses के सब calculations किये थे वो conclude करकर Tessa से जहता है कि अगर तुमने कोई car rain कर ली तो तुमारे बहुत सारे पैसे बचेंगे Tessa है सुनकर बहुत ही खुश हो जाती है excitement में उसे वो kiss भी कर लेती है फिर उसे realize होता है कि गलत था और पीछे हो जाती है Tessa और Hardin जब relationship में थे तो एक साथ ही रह रहे थे उसकी कुछ चीज़ है अब भी उस घर में है तो वहाँ वो पहुशती है लेंडन ने Tessa को कहा था कि आज Hardin लेंडन जा रहा है तो उस घर में कोई भी नहीं होगा इसलिए Tessa वहाई थे बेड़ पर Hardin ने उसके लिए गिफ्ट रखा हुआ है टessa का आज बर्थ्टे है और यह Hardin की तरफ से उसे एक गिफ्ट है यह उसके लिए उसने बहुत पहले बाई करकर रखा था इसमें कार्ड ही जिसमें लिखा हुआ है यह गिफ्ट वो ओपन करती है तो एक कार्ड में लिखा हुआ है तुम्हारे जो भी सब फेवरेट बुक्स है यह इसमें मैंने इंस्टॉल कर दिया यह एक किंडल रिडर है वो घर में ही थी तब अचानक से Hardin और उसकी मदर वहाँ पहुच जाती है मदर टessa को देख कर बहुत ही एक्साइट है वो कहती है कि तुम तो बहुत ही ब्यूटिफुल हो मदर ने इमेजिन किया था कि टेवर को पसनाने वाली लड़की बहुत ही अजीब होगी पर टessa नॉर्मल है तो उसे बहुत खुश होती है टessa Hardin से पूछती है तुमारी मदर को हमारे बारे में क्यों बता नहीं है Hardin कहता है कि मैं रिलेशन्शिप में था तो बहुत ही खुश थी मैं इतनी जल्दी उसे ब्रेक अप के बारे में नहीं बताना चाता था टessa भी समझ लेती है और खहती है कि ठीक है अगर तुमारी मदर को लगता है कि हम दोनों में रिलेशन्शिप है तो हम प्रिटेंड कर ही सकते है मदर फिर से टessa से जब बात करती है तर टessa को कन्विंस कर लेती है कि आज रात उसी यही रुखना पड़ेगा उन्हें बहुत सारी बाते करनी है टessa को अपनी मदर से मिलने के लिए जाना था पर इसे वो पोस्पोन कर देती है रात में Tessa और Hardin एक साथ ही सोते है उन्हें लगता है कि आपने आप पर कंट्रोल कर सकते है इवेंच जो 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 कंट्रोल नहीं कर पाते है और इंटिमेट हो जाते है सुबा होने पर Hardin की मौम से गुडबाय लेकर टessa अपनी मौम से मिलने के लिए पहुच जाती है घर के बाहर उसका एक्स बॉइफरेंड नोवा भी उससे मिलता है वो कैसे है ये एक दुसरे से पूछते है और बातो बातो में नोवा उसे पूछ लेता है कि तुमारे फादर के साथ जो भी टील है या तुम उसे फाइन हो टessa को उसके फादर के बारे में कुछ भी पता नहीं था वो जब छोटी थी तो भी उसके फादर उसे छोड़ कर चले गए थे वो फिर अपनी मदर को कॉल कर दिये पूछती है कि फादर के वारे में मुझे कुछ भी क्यो बता नहीं है क्या हुआ है मदर कहती है कि तुम्हें ढोड़ने के लिए तुम्हारे फादर आये थे पर मैंने यहां से उन्हें भगा दिया टेसा को बहुत गुस्सा आता है और वहां से चली जाती है डिरेक्ली वो हार्डीन के पास आती है रात में हार्डीन को एक बुरा सपना आता है प्रिवियस पार्ट से हमें मालूम है कि हार्डीन के फादर एक ड्रंक थे उन्होंने गैंग से बहुत सारे पैसे लिए थे एक दिन जब वो पैसे लेने के लिए घर पर आया तब हार्डीन के मॉम से उन्होंने जबरदस्ति की हार्डीन के मॉम के साथ जो भी गलत हो रहा था ये सब छोटे हार्डीन ने देख लिया था उसके बाद हमेशा उसे नाइटमेर्स आते हैं उसकी हालत खराब हो जाती है तैसा रात में उसे सहारा देती है सुबावने के बाद हार्डीन की मदर और टैसा ये दुनों बात करती है मदर कहती है कि जब हार्डीन तुमसे मिला तब उसे नाइटमेर्स आना बंद हो चुका था मदर ने figure out कर लिया है कि हार्डिन और टेसा के बीच में कुछ तो गलत हो चुका है टेसा भी agree करती है कहती है कि उसने मुझे बहुत बड़ा जुट बोला था उसे वो hurt हो चुकी थी जब हार्डिन उठता है तो टेसा के पास आता है उसे एक card देता है इस card में लिखा हुआ है कि तुम्हारा perfect day है टेसा बुछती है कि ये क्या है लास्ट टाइम मैं खुद gift नहीं दे पाया था तो एक gift में तुम्हें तुम्हारे birthday के लिए देना चाहता हो एक ऐसा day होगा जहाँ पर टेसा जो भी हार्डिन से कहेगी वो सब उसे करना पड़ेगा यो किसी भी चीज के लिए ना नहीं कर सकता टेसा directly उसे ice skating के लिए लेकर आती है हार्डिन को ice skating नहीं आती तो बहुत बाहर वो गिरता है टेसा फिर उसे योगा करने के लिए लेकर आती है योगा करते करते हैं यह दोनों turn on हो जाते हैं गर आकर intimate होते हैं अचानक से टेसा को ओफिस से call आता है एक call Kimberly का है Kimberly और boss को कुछ काम से बहार जाना पड़ेगा boss को एक छोटा सा sun है तो इसकी जिम्यदारी वो टेसा को देखकर वहाँ से चली जाती है इस छोटे बच्चों पर हार्डीन नजर रखता है और बातों बातों में बच्चा हार्डीन से गालिया सीख जाता है रात में एक Kimberly बॉस के बेटे को ले जाती है वो जाते जाते हार्डीन से कहती है कि टेसा के साथ तुम जब होते हो तो तुमारा based version होते हो हार्डीन हसता है और कहता है क्या ही इतना obvious है अग Christmas आने वाला है तो हार्डीन टेसा को एक beautiful necklace gift करता है टेसा कहती है कि मुझे नहीं लगा था कि हम Christmas में एक साथ होंगे उसने उसके लिए कुछ भी नहीं लाया है हार्डीन कहता है कि मुझे सिर्फ एक chance दो हार्डीन पहली अपने फादर को hit करता है पार्टी में उसके फादर ब्रैगिंग करने लग जाते है उनकी लाइफ वो सही से जी रहे है पर हार्डीन को लगता है उसकी मदर सही से नहीं जी पाती वो उन पर गुस्टा है तो फादर उसे एक दूसरे कमरे में लेकर जाते है हार्डीन कहता है कि बहुत सारी चीज़े अब तुमने सही कर लिये पर फिर भी मदर से तुमने अपॉलोजाइज नहीं किया है उस राज जो भी हुआ उसके बाद तुम्हें मदर के साथ रहना चाहिए था उसका opposite तुमने किया और हमारी लाइब से तुम चले गए गुसे में अपने फादर को भी पंच कर देता है हार्डीन को ऐसा नहीं करना चाहिए था तो मदर इस पर बहुत गुसा होती है वो अब यहां से जा रही है वो कहती है कि जिस तरह से तुम एंगर में रहते हो सब bad decisions लेते हो ऐसा ही अगर करते रहे तु सिर्फ अपनी ही नहीं तो टेसा की भी life बरबाद कर दोगे यहां से वो चली जाती है घर आकर भी हार्डीन बहुत drink करता है और सो जाता है टेसा कोई अच्छा नहीं लगता जब वो office आती है तो फिर से ट्रेवर से मिलती है इनने देर रात तक काम करना था तो बहार से कुछ food मंगबा लेते है बाते करते करते हार्डीन के बारे में सब कुछ वो ट्रेवर को कहती है जाते जाते ट्रेवर टेसा से कहे कर जाता है तुमारे और हार्डीन की बीच में जो भी कुछ है इसका अंत सही नहीं होगा ट्रेवर को अपनी company में ही एक promotion मिल चुका है तो एक नई location पर वो जाने वाला है यह उनकी last meeting है टेसा जब घर पर आती है तब उसे उसके boss का call आता है टेसा ने बहुत अच्छे से काम किया है तब उसे अच्छे सी job position मिलने वाली है जिस जगा पर ट्रेवर जाने वाला था उसे वही job मिली है हार्डीन अब जरा सा normal है उसका गुसा अब खतम हो चुका है हार्डीन के friends ने उसे party के लिए बुलवाया था पर ये टेसा के लिए uncomfortable होगा इसलिए वह जा नहीं रहा था टेसा कहे थी कि मुझे कोई problem नहीं है हम जा सकते हैं पार्डी में आकर हार्डीन के friends के साथ बहुत ही drunk हो जाती है इस party में हार्डीन थोड़े time के लिए गायब हो चुका था जब वह वापस आता है तो टेसा और मॉली एक दूसरे से बात कर रहे है मॉली टेसा को tease करकर उसे रोक लेती है यह थी है कि एक दो drinks के लिए तुम्हें रुकना चाहिए यह hangout करते हैं करते हैं किने truth or dare का game खेलना चाहिए लास्ट मूवे में हमने देखा है कि इसी गेम से सब को start हो था मॉली टेसा से पुछती है कि हार्डीन ने तुम्हें दोका दिया पर फिर भी तुम उसके साथ हो तुम्हारा वो first love था इसलिए तुम उसके साथ हो टेसा मॉली को slut बुलाती है इन दोनों में इसे fight हो जाती है और एक दूसरे को बहुत मारती है हार्डीन फिर टेसा को दूर लेकर जाता है एसा हस्ते हस्ते कहती है कि fight करकर मुझे बहुत अच्छा लगा वो मॉली को हेटी करती थी यह सब बाहर आ चुका है यह दोनों फिर उपर के रूम में आकर एक दूसरे के साथ इंटिमेट हो जाते है अभी आटी से निकल रहे थे तब हार्डीन को उसके एक friend मिली हार्डीन ने उसे कहा कि हमारे बीच आज राज जो भी हुआ यह किसी को भी मत बताना उसने कहा कि वरी मत करो मैं किसी को भी नहीं बताऊंगे यह सब डेसा ने सुन लिया हार्डीन थोड़े टाइम के लिए गायव था तो उसे लगा कि दोनों इंटिमेट हो गया यह वाहर आकर उससे बहुत ही गुसा हो जाती है हार्डीन कहता है कि ऐसा कुछ भ सुबा होने पर यह दोनों रिलाइज करते हैं कि यह दोनों बहुत ही गलत थे यह फिर से फाइट नहीं करने चाहिए थी टेसा हार्डीन को कॉल करने की कोशिश करती है पर उसकी बैटरी डेट है वो फिर वरीड होकर उसे डूड़ने के लिए निकल पड़ती है रस्ते में उसका एक्सिडन्ट हो जाता है अपना फोन जब ओन करता है तो उसे बहुत सारे मैसेज़स आए हुए है आगे चल कर उसे रोड़ पर एक्सिडन्ट हुई टेसा के गाड़ी मिलती है टेसा अल्ड़ेडी एम्बूलंस में है और एम्बूलंस आगे जा रही है वो भागते इस एम्बूलंस को चेस करता है पर उसे पकड़ नहीं पाता वो कि इस हॉस्पिटल में गई है यह उसे मालूम नहीं है वो हर हॉस्पिटल को कॉल लगाता है उसे डूड़ने की कोशिश करता है फाइनली टेसा को कॉल लग जाता है यह कॉल ट्रेवर उठाता है ट्रेवर को हेल्प करने के लिए होस्पिटल में पहुच चुका था ट्रेवर हार्डिन से कहता है कि तुम दोनों में जो भी कुछ है यह सब गलत है अब टेशा और मैं हम दोना रिलेशन्शिप में है अगर तुम सच्चुच में उससे प्यार करते हो तो तुम उससे जाने दोगे यह क इतना एक दूसरे को प्यार करते है पर उतना पेइन भी हमें होता है उस पार्टी में जिस लड़की को तुमने देखा वो मेरी एक्स गल्फरेंड थी है मैंने प्रिव्यस में उससे हट किया था तो उससे मैंने माफी मांगी थी है इसलिए हम गायब थे है मैं हमेशा तुम से प्यार करूंगा और जल्दी से भूल भी नहीं पाऊंगा तुम भी शायद टाइम के साथ मुझे भूल जाओगी लेटर पढ़ने के बाद टेसा हार्डिंग को कॉल करने की कोशिश करती है पर हार्डिंग ने गुसे में अपना फोन तोड़ दिया था वो अब अपनी लोग को फर्गयों करोगे तब ही तुम सही में खुश रह पाओगे हार्डिंग को लगता था कि उसकी मदर बहुत याके लिए पर मदर कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं है उनके ही नेवर को डेट कर रही है वो एक अच्छी रिलेशन्शिप में है मदर फिर कहती है कि टेसा साथ थे ट्रेवर फिर टेसा से सच बोल देता है कि जब तुम होस्पिटल में थी तब हार्डिंग का मुझे कॉल आया था मैंने उसे जो भी कहा जो भी किया वो गलत था पर मैं तुम्हारे साथ जब होता हूं तब वो साइड मेरी बाहर आ जाती है इंडायक लिए वो कह र है पर टेसा उसकी पीछे से आती है दिन कहता है कि मैंने कोशिश की कि मैं तुमसे दूर रहूं पर मैं रह नहीं पाया टेसा फाइनली से माफ करती है हार्डिं हमसे कहता है कि फाइनली हमारी स्टोरी की हैपी एंडिंग हुई यहा हम देख सकते है कि हार्डिं ने और एक ट टेसा से बात करना चाहता था, हार्डी ने उसे पकड़ लिया, टेसा ने जब इसे करीब से देखा, तब रिलाइस किया, कि उसके ही फादर है, अब उसके फादर की क्या स्टोरी है, यह सस्पेंस क्या है, यहां मैं नेक्स्ट मुवी में पता चलेगा, इसी तरह से हैं मुवी इंड हो जाती है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुवीज लेकर आधे रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे बेल नोटिफिशन आएकों दमाने में मत भूलें यानि कि आपको सब मुवीज मिलते रहें हम फिर से मिलेंगे और एक ने मुवीज के साथ तब दे के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये